अब जल्दी ही बिहार का मोइनुलहक स्टेडियम बन करके तैयार हो जाए, ये हम नहीं करें। आपको बताते चले कि तेजस्वी यादव ने दो दिनों पहले बैठक की थी और बैठक में साफ साफ निर्देश दे दिया था कि जो चौदह दिन के अंदर डीपीआर तैयार किया जाए। साथ ही आपको बताते चले कि मुंबई बनाम बिहार का मुकाबला खेला गया, लेकिन उसमें बिहार कड़ी हार हुई। लेकिन आज फिर से एक बार छत्तीसगढ़ बनाम बिहार का मुकाबला खेला जा रहा है और तेजस्वी यादव पहुंचे थे मोइनुलहक स्टेडियम। साफ साफ उन्होंने कह दिया कि हम मैच देखने भी आए हैं, अपने खिलाड़ियों को समर-, समर्थन करने भी आए। उन्होंने कहा कि हम भी यहाँ से जुड़े हुए, हालांकि उस समय जो है bihar cricket association की मान्यता नहीं थी, हम लोग दिल्ली से खेलते थे, तमाम खिलाड़ियों का सपना होता। उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरीके से तमाम जो बिहार के लोगों का सपना है कि हम अपने इंटरनेशनल खिलाड़ी को इसी ग्राउंड पर देखें, और उन्होंने भी कहा कि बस कुछ ही दिन का इंतजार करिए, रणजी ट्रॉफी मैच है, तमाम जो प्रक्रिया है जल्दी ही खत्म हो जाएगी, उसके बाद से मोइनुलहक स्टेडियम का निर्माण कार्य शुरू कर दिया जाएगा। सुनिए क्या कुछ करें तेजस्वी यादव।
नहीं, मैच देखने भी आए हैं, स्टेडियम का मुआयना भी पूरी टीम जो है करने आई है, अर्बन डेवलपमेंट की और साथ में स्पोर्ट्स अथॉरिटी के सभी अधिकारी, हम लोग सब लोग आए हैं और जल्द हम लोग चाहते हैं कि निर्माण जो है कराया जाए। आप लोग को पता होगा जब निर्जाम हुआ था कंकड़बाग में, जब रविंद्रन जी कराए थे, तो उसी टाइम जो है जब मुख्यमंत्री जी ने कहा था मेडल लाओ नौकरी पाओ, तभी उस समय एक और घोषणा थी कि भाई मोइनुलहक स्टेडियम जो है हम लोग जो है जल्द से जल्द उसका निर्माण शुरू करवाएंगे। तो तीन चार महीने डीपीआर बनने में लगा, वो बन करके तैयार है अब लगभग, क्योंकि रणजी ट्रॉफी मैच शेड्यूल्ड है और शेड्यूल्ड है तो उसके बाद ही हम लोग जो है तोड़ना, डेमोलिशन करना और नया बनाना का काम जो है हम लोग शुरुआत करेंगे। तो क्या-क्या होगा स्टेडियम में, सारी चीज़ें जो है लगभग अंतिम चरण पर है और जल्दी ही जो है निर्माण कार्य जब मैचेस ख़त्म हो जाएंगे रणजी ट्रॉफी के तो उसकी शुरुआत जो है हम लोग कराएंगे। और इस ग्राउंड पे तो हम खुद खेले हुए हैं और हम खेले भी हैं, देखे भी हैं। अ, जब वर्ल्ड कप मैच हुआ था कीनिया वर्सेस जिम्बाब्वे 96 में, उस समय बारिश हुआ था तो हेलीकॉप्टर वगैरह सब लगाया गया था सुखाने में। तो हम तो खुद सुखदेव नारायण टूर्नामेंट हुआ करता था उस ज़माने में, तब हम खेले हुए हैं। तो हम तो क्रिकेटर रह चुके हैं, तो हम तो चाहते हैं कि भाई एकदम अच्छे से बने और इंटरनेशनल लेवल का हो, और क्यों नहीं आ, होना चाहिए बिहार में स्टेडियम एकदम होना चाहिए और एकदम बनने जा रहा है, बनकर रहेगा। और इसको देखते हुए हम लोग सब लोग यही लोगों की इच्छा है बिहार के लोगों की कि भाई अपने फेवरेट खिलाड़ी को भी यहाँ देखें, इंटरनेशनल मैचेस हो, आईपीएल मैचेस हो, तो उसी हिसाब का स्टेडियम जो है हम लोग बना रहे हैं। और बीसीए के अधिकारी हों या स्पोर्ट्स अथॉरिटी हों, हम सब लोग सरकार नीतीश जी के नेतृत्व में सब लोग सहमत हैं कि स्टेडियम का निर्माण कराया जाए ताकि यहाँ भी इंटरनेशनल मैचेस जल्द।
तो आपने सुना किस तरीके से तेजस्वी यादव आज मोइनुल हक स्टेडियम पहुंचे और उन्होंने जिस तरीके से छत्तीसगढ़ बनाम बिहार का मुकाबला खेला जा रहा है, उन्होंने बिहार के खिलाड़ियों को समर्थन करने के लिए पहुंचे थे। साथ ही उन्होंने कहा कि हम यहां पर आए हुए हैं देखने के लिए कि आखिर में क्या-क्या कमी है और जल्दी ही प्रक्रिया शुरू, निर्माण कार्य की जो प्रक्रिया है उसको शुरू किया जाएगा। अब बिहार के cricket प्रेमियों के लिए एक बड़ी बात यह है कि अब जल्दी ही बिहार में एक बड़ा स्टेडियम, इंटरनेशनल स्टेडियम जो बन करके पटना में तैयार हो जाएगा।